आप इसे निकल आजाते हैं, पोई अगर एक स्कूटर बाला जूतरी स्कूटर बाले से आगी निकल जाता है, तो वो जूतरा उसको ऐसे भूर करके देखता है, जैसे इसकी सारी प्रॉपर्टी ले लिए, तो बंद्व इस फरकार से हम क्या करें? आप मस्तक पर वीचोबी उगली रख करके तलक लगाने की भावना कल्या, आप बंद्व ओ यह जाना है दिवतालोग का में, लेने वाले कोई इस्पेक्टर बंद करके लेता है, कोई थानेदार बंद करके लेता है, कोई डाकू बंद करके लेता है, कोई जेवकत्रा बंद करके लेता है, कोई बहुस बंद करके लेता है, ले भारत में दिवतालोग का में, जैसे ही पता लगा कि राजा प्रजाश्टी लगा रहा है तो राजा भी शिक्नाशन पर बैठा था राजा की तरब किसी का ध्यान नहीं था सोना, साधी, हीरे, मुवती, बात, अन, अनाज, पैसा, सब कुछ रखा था और लोग अपनी उपनी मन पसंद चीजे ले जाने लगे राजा की तरब किसी का ध्यान नहीं था मंत्रीन का टोलर की तो यहां जो खड़ी हो गई तुझे जो लेजा ना लेजा का मुने नुमासमा से कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है यह राजा अच्छा लग रहा है राजा का क्या करेगी राजा यह धन, यह ऐसोई, यह बैवो इस राजा का है और जो मैं राजा का बरन करूँगी तो मने एक चीज के लिए बटक नहीं पर लेती है तो एक एक चीज के लिए उसको बटकना नहीं परता फिर तो क्या होता है सुई जाने ही जहीं जानत तुमा ये तुम्हें होई जाने पिन नाथ वोई परती है तेरे जबाते नहीं पातित राजी, तुझे नहीं पातित राजी, तुझे नहीं मुखत राजी, मुखत राजी, तुझे नहीं पातित राजी, तुझे नहीं पातित राजी, पंडितानी क्या लाने लगती है जार उसे कोई भी पत्रा पोथा देखना नहीं आता उस्यों क्योंकि उसे पत्री का बरण करते हैं तो भगवान की जिवुष्णों के हम भागीदार बन जाते हैं अपने आपको साधो किसको साध है आज हमारा जीवन गिर रहा है आज हमारे बिचार गिर रहे है आज हमारा ब्यवार गिर रहा है इसको बीच में ठाम लेने का नाम साधना है तो साधना के लिए एक दिन का ब्रद या एक दिन का भी कोई गलत कारी न करें यह सौंबार को जूटना बोलें मंदलवार को किसी को सताय नहीं गुद्वार को किसी को दुखना दें गुरुबार को मौन रहें तो और सुक्रवार को कोई अच्छा कार करें कोई एक कार करने यह साधना और इस तरे आरादना आरादना का मतना यह सारी दिन्या का दीन दुखी है बगवान कहा है दीन हीन के असल नीर में पजितों की परताख फीर में संधा की चंचल समीर में करता था तुगान यह परता तुए है बगवान खोज में फिरता हुआ है रान बगवान दीन किताबें देजो किसी फटे हाल को कपड़े देजो यह आराधना है आराधना का मतलब यह नहीं कि तुम भूंग बताओ कि बिल्क पक्रिपे यह लिख दो तो यह हो जाएगा और जो ऐसा नहीं ऐसा कर दो और इस मंत्र को छोड़ करके यह वाला मंत्र जब हो कितने व्यशन चुडबा दिये कितने ब्रच्छा रोपन कर दिये कितना स्वचता व्यान दरा दिया कितना युवाओं को जागरत कर दिया कितने लात्म कुंद यद्य सारे देश वर्में पांट कुंदी चले करके और हजार कुंद तक हो गए तो हमसे पूछोगे हमसे काओगे महाकाल से प्रुष्ण करोगे महाकाल कान पकड़ करके तुमारे सारी बखवातों को आगे आने वाले समय में धर्के रख देगा इसलि भी हो जकता है सथी के वाले की है और वो है तक्से भूतर वारिन्यम भर्गो देवर से धीम है यह यह जब प्रतुए दयार इसे बड़ा संसी दिन्या में कोई नहीं यह सच्गुद्धी को धारन करे है और यहीं सबसे बड़ी आरादनाः इस वहाव के साथ कराफ पांचा जाता है नोकांर लगाई जाती है और घंघ का मतलब यह कि 2 समय की यूग की दो माँ समय दान अंस्दान है थो आलिए बहूं के साथ में आई है फबस गोषिजा हम जाया हम जाया हम दीन आप भी इसी प्रकार से दाया हाथ उठाएं मुठी बाने जिनको भी भगवान ने दाए उपासना साधना आराधना समयदान अंसदान को पूर्ण करने का संकल्प बोलिए हे महाकाल उजल भविष्ट की रचना के लिए अपने संकल्पों को पूरे हो हम शुख सुभाग प्रे पुन्य तथा आपकी कृपा के अजिकारी बने आप से जिव्यनुदान पाने और उन्हें जन जन तक पहुचाने की हमारी पात्रता पढ़ती रहे हाज जोड़े हाज चूत्रों को जोड़ा है ओम इसान शासनम ओम इसान शासनम विकरो मी विकरो मी ओम मर्यादाम तरिश्यामी ओम बर्मियम नो तरिश्यामी मोश इस्यामी शित्पकति मना हसता उच्वपुशाजर आ शारवे शात्य की पावसुं विदारा विर्वेगो पया जुरेवा स्दावेगो अपर्वणा अवंग इश्य सहिताह सर्णिं करसंत सवा सित्राई अत्रायत्री साडिती सांतिको सित्राई कई विश्ठंत गोटादिं कई चनावा अप्रकेशिताई शिर्वा स्द्रमे वासे विश्ठंच प्रदाप्रिं आधित्या सन्वर्ण्या इसे जेवा सत्रिकाः विश्ठंत शायवे अप्रदाप्रदाः कर प्रसादा दिनम् जद्यं कर तुमी ने जोग्मा विश्ठंच प्रत्य। सन्वर्ण्र थन्या है विश्ठंच प्रत्य। अंहीं इस बीजिए अम्क अमत शर्च्त देपता ज्यों नमा ऑवने इस्ता प्रियानी पूजियानी ज्यानी आजिए ये और आजिटिरी बेखना था मैं फोई आईये और हम पुझे गुर्देव गायत्री बनाता में कोई अंतर नहीं, अभी मेरे गायत्री पंजरी का इस लोग मंगलतर में बोला था जो आदिगुरु शंक्रा चाधी जी ने लिखा है, नमोर्ट गुर्वेत्स में गायत्री रूपने सदा यस से बाग मर्तम हंत्री वि इन ही स्फिरभी बेदमाता के रूप में गायत्री पुझा किस्य के काःत्री वेदमाता है, हमको ज्ञान बेती। घंक्री देव मात्री मोत्ता है, हमको पर संधर्ष्तत है, ऐसा गायत्री माता हैந्रों अभा बेंयदों करें। ओम् आयाक्वर्य देविस्ट्र्शने व्राहम आतिनि गार्यक्रिषंग साम् बाहां भ्रामयोंने नमौस्ति तेविस्ट्र प्राहम आतिनि नम्हां आरायामि स्थापयामि प्र्यागारान कपोना वस्कारं कारो ओभ गो घुटा मया वायगा बेदा अधागा का सोगा यां गागा बाली जुदाना हाई उप्रान वागां वागां शुंकिर दिधाना बर्हन वार्भासां ग्यां बास्ठा बाजटागा जया करहां बर्हना घुटाना तुन्म में हमने कलत देवता के भीतर ही समत्त देवसक्तियों को इस मुरान किया अब देवसक्तियों को पडाम करते हैं प्रादकाल के समय तो हमने पौरानिक ग्यादिक देखताओं को पड़ाम किया था अब इस युग में जिनकी आवर्शक्ता है उन चेत्राओं को पड़ाम किया जाता है और भाव यही रहता है कि अब हमारे इंदर नहीरा प्राण, नया दिर्शिकौर्ण, नया तेज आजिश्यों के रूप में, मात्रसक्ति के रूप में, भाव संबेजना, और कीर्थों के रूप में, पौरुत्रता, सदा महाविद्या के रूप में, हम नमन करके अपनी अब लुद्यों के रूप में, आप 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 लुद्यो अम सरभापया आजिति ब्यो नमा अम सरभापया, मातिषट ब्यो नमा आणा अ कर विपया, एचे ब्यो नमा आये बगवार का दिया हुआ ही बगवार के लिए समसुत करते हैं भाये पदमा करना तैसे भाग दग्यल के जैसे भगवाना भी लिनी के बेर भाये दुखी वा सुदावा के सुचावर सबाई करके अजा गई बेगते विदूर घर आए दारादाए फिरत अवर्था पे नहमें नीड़त के पाए है निजाम के फैम ही के पाए भगवार को हम सिद्धा रूपी जल समर्फिस करते हैं हम अपना जवार के मिर्दिता नवेद्य के रूप में कभी छेना होने वाली प्रहम भावनाक्सत के रूप में और हंती हसाती जिद्धी के रूप में भगवार के चड़रों में पुष्प समर्फिस करते हैं एक साथ ये चीज़े ले लेंगे पुष्पारी दोपन दीपन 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 नवेद्यां समर्पयामी सतो नमस्कारं करों में तो नमस्कारं करों में जोना हाजियों के सिनाम करें ओम अभूस्वांदाए साथ ये चाहते साथ ये चुटी तुल्वाणिये लेंगे साथ ये चुटी तुल्वाणिये लेंगे दीपक एक गटेवाद प्रज्डिस होंगे जिनकी डूटी जहां पर कुंडों के पास में आज पास जोना दिरित करने को कहा जाए तो उदर उदर अविवस्था या राजक्ता या भास दोड़ ना करें और या आजनिया नेखाली बहेंदी आएंगी और उनका उद्वोदन होगा याद्रिके बीचनों उसके पहले हम स्वस्थी वासन तक करमकाण करा लेंगे उनके आने के पहले करमकाण करा लेंगे प्रद्या दीदी आएंगी आपको कुछ लोग दीच्छा को से इत्रा गएं तो सामच दीच्छा करा देंगी उसके बाद में जो उनका ये कल Minneapolis समय साब बजे का रहे गा इसके बाद में आप तो जैसे मालूम है कि कल पूरा होती है तो पूरा होती में आप लोग क्या करेंगे कि हर पारी में पूरा होती है कोले परमकूज सफंगरों देवा की रसनीफंवाना की अब ताली बजा करके चिंस्तन आपको करना है क्योंकि हम लोग को गाते हैं और हम लोग की सुन लेते हैं आपको कर पांचे पांचे पुले कहत तभी ही तभी हमने आगन नहीं दुहारा हमने आगन नहीं दुहारा कैसे आएंगे थक्वारा कैसे आएंगे थक्वारा हमने आगन नहीं दुहारा हमने आगन दुहारा कैसे आएंगे थक्वारा कैसे आएंगे थक्वारा कैसे आएंगे थक्वारा कैसे आएंगे थक्वारा नाषफिन लाद बन्हा आपादी, नाषप्णा में व्नजार, छाथ व्नजाब काने वहिंतर शएंर नाषबादी, चामेंड करदे दोडा कोःदा, ऩेये करोड़ दोडहा आपादी, आपादी ने बन्हार, दोड़ गोड़े चयोफिन जोड़ब है túड़ीं, इनके बन्हार झाल झाल को सजाई के दीवई है कि युद्या रखुत दीवई है आंगे को बारा रखिया, और आंगे को बारा रखिया सब्सक्राइब ल Zoo कर देखा दुखिया रहा है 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 ये भी खन्लाँ पिल्दी हमाने माई मारीग लगना टरोड़़़़िसे ये खन्लाँ ये ये खन्लाँ शड़बबबबबबबबबबब ये तधाइंट एन June ारीट॥ प्राणी मेरी पर में सर्था आवास नियेगा कर दो कर दो हृद ग avocado कार वोड सब्सक्राइब सेदी पत्राइब जिर्मादमान जान जो मोनिका जिर्मादमान जान जो मोनिका जिर्मादमान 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 आपर कर दिखाते पर सकने आएगे जिसारा, तैसे आएगे मदवार, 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 कैसे आएंगे भगवार कैसे आएंगे बच्वार कैसे आएंगे गवंचाँ आमेला कर दो रातो, तो यहां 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 दो रातो, त क्लु़र ताइब आपकुआ ताइब आपकुूआ कली शापकुआ रखकुआ पुर्वाद बाजादा लिजए टो निया जाए जुटे जुटे लिए जुटे जो पर्म्न जाए जुटे लिए और अठाजी की अंसब का परमशभाग कि हम सब के बीच में जीवन विद्या क्या लोग केंद्र देव संस्केथि विशुद्द्या लगे परमसम्माने डुट सब्सक्राइब करते हैं आई ये स्वागत के करम में शिमती शुष्मा यादव जी से नेवेदर है तिलक करके परम सर्माने डॉक साथ का यहां पर सब्सक्राइब करें करें कि पुष्पहार से स्वागत के लिए ये अजय की यह जो सब्सक्राइब करें तो प्रदेयों सब्सक्राइब करें करें का तुछ ने इतन से ने डिया तो इस प्राइब करते हैं ने यह जो सब्सक्राइब कर दागें भी आज कि अधून एक आधा लगा सब्काव नहीं पुर्ण थरोगा करें आज क्या बड़ा ही पावन में पसेंगे हैं कि अम सब्सक्राजे में हुआई कर ले अब तो ने यह बदाए परद रजी करते हैं प्रभाद कर लें पर फुरह इस पुरे शक्तित गड़ पांद की ऊचे हों से अब आज ते इस पावन पर पर पह आए आए यह यह यहां स्वागत के लिए स्वागत के लिए कहा गया है कि आप स्वागत करिये है कि मेरी समय में नहीं आ रहा है कि मैं क्या स्वागत करिया है स्वागत करूं क्योंकि चिन्वे बाबू हम लोगों को मामा बोलते हैं तो हम लोग हमारे क्या हुए हूं भांजे अब मामा को भांजे का स्वागत के समद मनी आ रहा है लेकिन उनकी विद्वत्ता उनकी प्रकरता उनकी भ्यक्तित को ता हम स्वागत करें पिछले दिनों जन्वरी के महिने में मैं पांट जगा इनके साथ चला था करने का उसर मुझे मिला है जायति पड़िवार आप सब्की तरफ से मैं एस्पी सिंग उप्जोन समन्वेक भिराई और इस यद्व के आयोचक के रूप में आप सब्की तरफ से उनका हार्दी कभिननन करता हूं हारतिक स्वारत करता हूं और भेर सारी सुप्वामनाये आप सब्की तरफ स्वार्ण को देते हैं कि वो इनका भविष्य उज्वर हो और परम्पुजुक्रदेव के बताय हुए रास्ते परे चलकर पूरे 20 रुपे ड्यात्री परिवार का नाम द्रोशन करता है बस इतना ह अब बहुत भुष्य गण्यवाद आज आपको भाई साहब को भी धन्यवाद और आप सब्सक्राइब तरफ से जितना भी समय हम लोगों को देना चाहें तो हम लोगों को दें और अपनी बाड़ी से मुखर बाड़ी से आज का संदेश सुनाएं इनी बातों के साथ पोना जन्यवाद अभिरंदन मैं अबने बाड़े को भी राम जेता। आजे लोको ऩेड़ी, क्माते शोरा साथ, क्माते है बेढ़ी क्माते है निर में चल्ड़ के बरहने ही कि नियुदाकों, का वो झामी क्माते है है आहां ज्यां नहोंता अपने को जानने के अर आप्म होता अपने को जानने के फिद को जानने के जुलाल महातलता अपने को साधनने के दीवन बहाद बन था अपने को पादिने से अपरां सुधार करने देवास को निखाए अपरां सुधार करने देवास को निखाए दीवन में देवाद बन था अपरां सुधार करने देवास को निखाए दीवन में देवास को निखाए करने देवास को निखाए आवतार भी जखको दूवन अगर कदेतो बगवान भी निखको दूवन अगर कदेतो बगवान भी निखको इंसन चरिक में यद बेश पाऊवा इंसन चरिक में हुम रगवे सिता उबारे दूवन अगर कर दूवन अगर कर कारे क्यों को तुपारे दूवन अगर को कर दो सबसे समिक है या है जाना नहीं कहीं पर सबसे समिक है या है जाना नहीं कहीं पर मैं सब जोख अब भुट है जिर्थ सब यहीं पर है जिर्थ सब यहीं पर होंगे दिराच दर्शन दिरू को लिहाए होंगे दिराच दर्शन दिरू को लिहाए दिवन ही देवका है जियोन को अंतुटारा रहे दिवन ही देवका है जिवन ही देवका को ऐस जीन जीदिन सिभता, ऐस पलो तर्युसार बेवाकि जीदह लड़ Biancor Purks जीवंदेवटा की जीदून ह। आपको आपको पावन मंत्र प्रेजुवेद की दिचाओं से अउतरिट हुआ, वेदों के ज्ञाने के शिकर को छूता हुआ, उस संदेश को लेकर के आया है, जिसको अधि व्यक्ति, साधत, व्षिष्य अपने जीवन में केहराई के साथ आत्मसाथ कर पाता है, तो ऐसा कोई व्यक्ति यहाँ पर उपस्तित नहीं, जिसके जीवन में क्रांति की एक नई धारा का सूत्र पात्न होता हुआ, क्यात की मंत्र पताता है कि हमारी जीवन मेरी पवित्ता, कखरता, परिष्का आस्टिकता, धात्मिकता, बॉद्धिपता, इन सब का समावेश हो पाता है। यदि गंगा, यम्ना, सरस्वती की रूप में ओ तुभेडी हमारी जीवन में प्रवाहित हो पाती है। तो जीवन उस शिकर पर जाकर के पतिश्यत होता है जहां से मनुष्य की जीवन में स्रिष्टता की उच्रिष्टता की शुरुआत होती है महानता के साथ के दिविक्ति जोड़ जाए तो जीवन में महानता की सम्हा बना जाती चंदन के साथ जाकर जाड़ जंकाड भी बैढ़ जाता है तो खुश्बू देने लग जाता है रंगा नाला भी जाकर यदि गंगा जल में मिल जाता है तो गंगा जल ही कहलाता है भगवान के मंदिल में पढ़ा हुवा छोटा सा फूज भी पूजा का आराथ्य का करण बन जाता है वैसे ही कि कोई व्यक्ति महानता के साथ अपने संबंध को जोड़ देता है तो फिर उसके जीवन में महानता की धारा अविरल महने बन जाते है गीता में आप ज्यान से सोची एक बड़ी महत्यपूर घटना घटी ग्यारवे अध्याय में बगवान अपना विराट रूप अर्जुन को दिखाते है और जोब दिखाते हैं तो उनके मुह से एक बड़ा विशेष श्ब्त निकला है वो कहते हैं कालोस में लोग का प्षैक्स प्रवर्दो मैं महाकार हूँ और लोगों को समाप्त करने के लिए यहां आया हूँ लोगों का स्वामी है और आज इस समय यहां पर इन लोगों का अंत्त करने के लिए उपस्तित हुआ उत्तिष्ठ यशो लबस्त अर्दुन से कह ते दूर्तों खड़ा हो और ये शुकृ प्राप्त औो, निमित्त मात्रम भविच्प साचिन. इस कार्य को करने का निमित्त बंजा, दुर्यतन को मैंने मारा हुआ है, दुश्चाछन को मैंने मारा हुआ है, महाभारत कारण मेरा जीता हुआ है, यहां पर मैं तेरी पतिष्ठा कर चुका हूँ, तो सिर्फ धनुषमान को उठा और अपने कार्य को करने का निमित्त बन और वो जो घटना है, वो गीता की सबसे अतिहासी घटना है, एक घटना घटी है और अरजुन के स्वर बदल गए वो अरजुन जो बात-बात में शंका करता था, प्रश्ण करता था, भगवान से कहता था, आप तो अभी के पैदा हुआ हैं, फिर आप ये वैवस्त्त मनु की और विवस्त्वान सूरी की बाते कैसे करते हैं, वही इस घटना की तुरंत बात कहता है कि जाते, सूते, उठते, बैठते, चलते, फिरते, जाने में, अंजाने में, अकेले में लोगों के सामने, मेरे मुह से आपके लिए कुछ गलत निकल गया हो, या मेरे मन में आपके लिए कुछ गलत आ गया हो, तो उसके लिए क्षमा करिए गया, दोस्त सबजने वाला अरजन, उस छड़ के बाद श और जैसे ही मनुष्य के जीवन में शिश्चत्य के वह घटना घटते हम समर्पित हो जाते हैं हमारा सिर्फ उश्चत्य के साथ जाकर के जुड़ जाता है जो महानता का शिखर है वहीं पर जीवन में एक नई धराकी शुरुआत हो जाते हैं कई के बार लोग भगवान से जुड़ते तो हैं पर प्राप्त कुछ नहीं कर पाते गुर्दे माता जी एक कहानी सुनाये करते थे कि एक बार भगवान शिव और पारवती आकाश मार्ग से जाते थे जाते थे तो परवति जी ने भगवान शेव से पूझा कितने लोग हैं आपकी पूझा करते हैं इंनों कोई तो भक्त होगा तो भगवान शेव बोले कि देवी दुनिया में भक्त भी है और भगुला भक्त भी है इनमें जाधर तर तो बगुला भगत है, भगत तो कोई एकाथ मिलता है, उनने का ऐसा क्यों बोरता है, इतने वेखिये, इतनी देर से लोग बैठे हैं, यहाँ पर एक पती पत्नी और बच्चा बैठ करके पूजा कर रहे थे मंदिर के आगे, बोले यह तो बहुत समय से पू बोलता हो गई थे, उनका एक बालक था, वो भी वहीं पर लड़का पूजा करता है, भगवान शिव और पार्वती प्रकट हुए, बोले कि तुम लोगों को तीन आशिरवाद मिलेंगे, मामुक क्या चाहिए, सबसे पहले जो पत्नी की हुआ आई, पत्नी में आते से ही कहा कि बगवान आप मेरे इक्षा पूरी कर देजे, क्या इक्षा पूरी करनी है, बगवान शिव ने पूछा, बोले आप मुझे तो सुंदर यूगती बना देजे, दिया, सुंदर यूगती बन गए, अब जैसे ही यूगती बनी तो पत्नी को बड़ी जलन नहीं, बोले सुंदर आशिरभाद भी गया, अब बच्चा रोने लग गया, बच्चा बोला कि बगवान आप तो हमारी मा को जैसी थी, वैसे कर वैसे बना दीजे, तीन आशिरभाद भी मिले हों कि तो के हाथ खाली रहेगा, वैसे ही व्यक्ति भगवान से जुड़ता भी है और कुछ प्राप्त नहीं भी कर पाता है, प्राप्त वही कर पाता है जिसकी शद्धा, जिसका समर्पन और उश्वास बगवान के साथ जुड़ पाते हैं, बुद्दे माता जी इस कहानी को सुनाते थे तो यही कहते से, कि बटा, मंत्र की सार्थकता तभी है, जो हमारा जीवन, हमा जा पर कभी वन्दनिया माता जी का आग्मन हुआ, जहां पर कल शद्ध्या जीदी का आग्मन होने जा रहा है, यह अश्वीर प्यक्ति की बूमिद, आज 157.12.25 का एक पावन उत से, जहां पर हम परिश्वं को, भावना को, शद्धा को, साधना को, समर्पन को, हर चीज को शिकर पर पाते हैं, चत्रिस गड़ की एक हैथी भूमि जहां पर रज रज के अंदर हम लोग भरवान की उपस्थेती को साक्षातन गव कर पाते हैं, उस पवित्र भूमिद पर आजाने का स्वभाग्य हम लोग को मिला, यह मेरा दुरभाग्य था कि अश्वीर के समय में म दे माहि धेयो यो नाहा प्रचो दयार आज का ये तिंत ही सभाकिशाली अउसर गुरु गोविन सिंग जी की जयनती का ये पावन दिन बिलाई के एक स्वित्क्यावन कुंडी ये लायत्रे महायंकी के दीप महायंकी का ये पावन कुषण और इस सभाकिशाली अउसर पर हम लोग के साथ यहां मंच पर उपस्थित अधरनी नर्मल कर मामाजी अधरनी शाम भी हरी दुबे मामाजी अधरनी परमेश्वर मामाजी अधरनी सिंग मामाजी यहां उपस्थित इस श्यत्र के सभी परिष्ट सम्मानित कारिकरता गण इस पर यही अलोखिक और अजबुद और एतिहां से परपावन आउसर पर हम लोगों को यहां उकषित हुपाने का सभागी मिला है और जब इस तरह के विशेश अट्थात्मी कनुष्ठानों का हिस्ता बने पाने का सभाग हम लोगों को मिले तो ऐसे समयों में अल्मी चीज़ों को कर लेने के अत्रिक्त यद्ग में भागी दारी कर लेने के अत्रिक्त आहुतियों को दे देने के अत्रिक्त यहां पर स्वयम सेवत की रूप में अपनी भूमेका को कर लेने के अत्रिक्त आयोजन समिती का हिस्ता बन जाने के अत्रिक्त इस पावन वातावरण का सुभागी ग्रहण कर लेने के अत्रिक्त एक और चीज को कर लेने के आवश्यक्तार होते और जो दीप्यग्य है वो उसी संदेश को लेकर क्या आया है हम लोग को ऐसे पावन चड़ों में अपनी आत्मिक प्रगति की समीक्षा कर लेने चाहिए इस बात की समीक्षा इस बात का मुल्यांकन कर लेना चाहिए यह जो मनुष्य का जीवन है जिसको प्राप्त करने का अवसर अभी हम लोग को मिला कीथ हम लोग सुन रहे तो जीवन के देवताब का और तनिक समा रहे इस बात की समीक्षा हम लोग को कर लिनी चाहिए है कि जो मनुष्विता जीवन जिसको हम लोग फ्राप्त करके बैठे हैं इसमें ऐसा और क्या करने की आवश्चता है कि अगला अक्षण आ जाए और भगवान कहें कि बहुत जन रहे लिए चेक आउट का नोटिस आ जाए तो ऐसे में मुह से निकलें कि जो की विए भर दीनी चनरी है जो गर्व गौरव त्रिक्टि संतोश है कि जिस उद्धिष्च के लिए आप लोगोंने मनुष्च के जीवन को दिया था भगवान से कह सकें उस उद्धिष्च के साथ हम लोग नयाय कर सकें मन में एक गौरव का भावर है एक सौभाव की का भावर है एक संतोष का भावर है कि इस उद्धिष्ट को लेकर करके धरती पर आये थे उस उद्धिष्ट के साथ हम लोग न्याय कर सके जो दीप्यक के काउसर आता है वो यही स्वरण दिलाने के लिए आता है कि इस धरती पर अमरता लेकर के कोई आया नहीं और भगवान ने हर व्यक्ति को उसके कारी को करने की निश्यत कालावधी उपहार में दी है हम लोग को जीवन मिला है उस जीवन में हम लोग अपने उद्देश्ट के साथ न्याये इंसाफ कर पा रहे हैं कि नहीं कि जो मनुष्य का जीवन है ये एक संभावना के रूप में मिलता है एक बीज के रूप में मिलता है बीज के अंदर रिक्ष बनने की संभावना है जरने के अंदर नदी बनने की संभावना है एक पत्थर के अंदर प्रतिमा बनने की संभावना है और एक मनुष्य के अंदर हम में से हर एक के अंदर हर गो व्रक्ति जो यहां पर विद्दिमान है उसके भीतर भगवान बनने की संभावना विद्धिमान है तो फिर हमारा जीवन उस शिखरपन जाकर के प्रतिष्ठित होता है जहां पर इस अंसार के सारे आश्वाजे बॉने पढ़ जाते हैं सारी की सारी समपत्ती सारी संपधा सारी है जीज आएं मिन की शांति के आगे जीवन नेफिमा मत्रीक बूरड़े나ा जाते हैं ज ratios Guru आथि गुड़ती कर करके जाते हैं जिसको शुगदेव करके जाते हैं ज्सको अश्टा वरत प्रद्षेजी पढ़ जाते हैं वो आत्म पतिष्ठा, वो आत्म गौरा, वो आत्म शांती, वो आत्म साक्षादगार, जो मनुष्य के जीवन का और मानुवी पुरुशान का अंतिम शिखर है, उस ओर चलने का इशारा ये धीपे की करता है। जो कि जीवन का लगारा ये वो आत्म साक्षादगार, जो मुझा आती है की प्रसद्धन बूर्तिकार था, एक केट से गुजरता था, खेट से गुजरते समय में उसने देखा की एक चट्टान वहा पर पड़ी था, उसने जो पहसान था जिसका खेट था उससे जाकर काँ कि आप यह चक्टान बेचोंगे हमें, तो बेचोंगे, मैं आपके घर में मुफ्त में छोड़के आओंगा, उपर से पैसे दूँगा, मेरा खेत रोक करके खड़ी, आपको चहिए जो लेजा, लेकर के आए, छोड़के आए, एक साल के बाद, मुर्तिकार बोला उस किसान से, ज यह थोड़ी दिर के लिए हमारे घर चलोगे, बोले हाँ, लेकर के गया, वहाँ भगवान की मूर्ति थी साक्षा सजीव, इतनी सजीव कि उसको लगा कि भगवान स्वयम धर्ति पर उतर आए, उसके हाँ श्रत्ता से जोड़ गए, आँख से आँसों गिलने लगे, बोले आप कहां से लेकर के आए, इतनी सुन्दर प्रतिमा है, उमूर्तिकार बुला, यह वही चटान है जो तेरे घर में पड़ी थी, इस चटान के अंदर भगवान छुपे पड़े थे, तो नहीं देख पाया, मैं इसको देख पाया, हम में से हर कोई वही चटान है, हम लोग प चटान तराशी जाए, तो यह जीवन उस व्यक्टिक तो मदल जाता है, जहां पर जीवन के अंदर सुख, संभावना है, सौभाग्य, हम साधना के शेकर पर पहुंचा है, तो उसके मन में जो गौरब जन्म लेते हैं, वो इस संसार की कोई चीज उसको देखर के जाती नही मैंने चटान की कहानी आपको सुझाई, एक कहानी और आती है प्यारी, वीना की, एक परिवार में बड़ी सुंदर वीना रखी थे, पर किसी को पता नहीं, बजाना कोई जानता नहीं थे, दूर खा रही थे, एक पीढ़ी निकल गई, दूसरी पीढ़ी निकल गई, उनमें इसे कोई उस वीना को बजाना जानता नहीं, एक दिन जो घर के बच्चे थे, उनने का ये तो बेकार जगर घेर के बैठी है, उनने इस वीना को लिया और कबाड़ी को दिया है कि भाई तू इसे थरीद के ले जा, कबाड़ी ने दस बारा रुपए दी और वीना लेकर के जाने लगा, खरी दी, कबाड़ी ने का ठीक, संगीत कर उस वीना को लेकर चौपाल पर बैठ गया, और उसने जैसे ही वीना के तारों को बजाना शुरू किया, और जिस संगीत ने वहां से निकलना शुरू किया, धीरे धीरे करके गाउं इखटा हुआ, पूरा का पूरा वहां पर इखटा हो गया, हर एक के मन में भाव आया कि संगीत इतना प्यारा संगीत कहां से निकल करके आया, अब वो जो घर के बच्चे थे उनने काया कि वीना में लोटा तो, वो संगीत कार बोला लोटा तो दूंगा पर तुमारे किसी मूल लिकी नहीं, तुम इसे बज से वो सौंदर निकल करके आता है, हम उठें और अपने जीवन की समिक्षा मुल्याक्चन करें कि भगवान ने चक्तान हमें दे करके भेजा है, इसमें से प्रतिमा निकालना हमारा काम, भगवान ने वाक्त हमें दे करके भेजा है, इसमें से संगीत निकालना हमारा काम, पर एक देवता है को हमने से हरे केंद्र विद्या में अभी इसी खण पस्थिर और उसका नाम है आत्मदेव गुर्देव ने का और किसी देवता ही भूजा करने के आवश्च्रता नहीं आत्मदेवता को आभसाद लो अपने घत्तित्यों को परिष्कत करो अपने जीवन को तो स्वर्वी यहीं किछ करके चिला आता है। तो ग्यान को संग्रहित करने की जिम्मेवारी वेदव्यास को सौपी जाते है। एक युग में एक बार आते हैं। और स्वेव भगवान अवतरण लेकर के आते हैं। जब स्रिष्टि के तक्तों में असंतुलन हो जाता है। तो उसको संतुलित करने की जिम्मेवारी भगवान स्वेव अपने हाथों में लेते हैं। तो हमारी गिंती तो असंग ख्यारबों में चले गए। नजाने कितनी बार हम लोगों ने इस शरीर के अंदर चेक इन किया होगा। और नजाने कितनी बार ने शरीर से चेक आउट किया होगा। हजारों बार ये अवस्तर मिला होगा कि मनुष्य की जीवन को धारण किया होगा। और हजारों बार आग से आसू लेकर के विदा हुए होगे कि मनुष्य का जीवन मिला भी, पारस का पत्थर मिला भी, पर अपने जीवन को हम लोग सवार न सके। उसको वहां न पहुंच जा सके, जहां पर पहुंचानी के अवश्यक्ता थी, गुरुदेव नहीं बन सके, विवेका नहीं बन सके, हमारे अंदर का वो चेतना का शिखर जाग नहीं पाया, हमारे मन में कहीं न कहीं भाव आया होगा, कि है भगवान इस मनुष्य के जीवन को प्राप्त भी किया और यहां से निराश हो करके जा रहे हैं, आख से आसू भी गिने होंगे, मन में संताब भी आया होगा, गलानी भी हुई होगी, पश्चाताब भी हुआ होगा, मन में दर्द भी हुआ होगा, कि है प्रभू मनुष्य का जीवन मिला पर इसके साथ कुछ क पर नहीं पाएं, तो हम लोगों को सोचने की आवश्यक्ता है, कि आज उस अवसर को हम लोग लेकर के आएं, आप एदी क्रिकेट को खेलें, और क्रिकेट को जो खेलते हैं, और आपके पास एग्दम सफेद नए-ने कपड़े हो, आप नया बल्ला लेकर के, नए ड्रेस ले करके नए गार्ड को लेकर के उतरें, और पहली पॉल पर आउट हो जाएं तो कैसा लगता है, फिरा आदमे को लगता है, बड़ा दुख है वई, अगली बार उतरेंगे तो अच्छे रन बना के आएंगे, तो हम यह सोचें, अभी तो हम लोगों पर है, अभी तो गगवान के लिए आज का उतर आया है, याद दिलाने के लिए आया है कि जब प्रकाश हो, तो उस प्रकाश के आलोग में हम अपने जीवन के समिक्षा करें, इस परण रखें कि हजारों जन्मों की प्रतिक्षा के बाद मनुष्य का जीवन मिल पाता है, एक पूर, बड़ी प्यारी क जानी आती है, उताहनी का मूल यह बहुत प्याराया, कहानी है, संत गयनेश्वर के पहने शिष्य की नाम था चांग देल, और चांग देल जो थे तिपद्बत के लामा थे, चौदह वरस, चौदह सो वरस की समाधी उन्ने लगाई, चौदह सो वरस की उमर नहीं, चौदह स आमिली मृतक के सिर्गे उपर हात रखेंगे तो जी जाएगा, मुर्दे के सिर्गे उपर हात रखेंगे खड़ा हो जाएगा, अब इतनी बड़ी सिद्धी, भारत भर के कौने कोने से लोग अपने अपने घर के जो जो संबंधी, रिष्टेदार, दोस्त, शरीर होती थी, उतना उनका हंकार बढ़ता कि मेरे पास वो सिद्धी है, जो सिर्गो भगवान के पास है, एक दिन ध्यान लगा के बैठे, इतनी देर में बाहर लोगों किशाव रखे हुए था, आठ साल की एक ललकी आई, नाम था रतना भाई, संत ग्यानेश्वर की छोटी बै प्रतिक्षा करो अभी आख खोलने की, रतना भाई है, हसी, वोले उसके लिए इनके आख खोलने की प्रतिक्षा करने की क्या हुए शक्ता है, तूलसी का दल लिया, मुर्दों के मुह में डाला, हर मुर्दे के कान में गायत्री मंत्र फोका, मुर्दे खड़े हुए चले ग आज की तरह का समय तो था नहीं कि आप पेस्बूक पर टाइट कर दो कि चिठ्थी लिखने के लिए चिठ्थी में कई लिए निश्च नहीं खर पाए कि उनको संभूधित क्या करे बड़े की दिश्टी से करें जाए गए हैं कूरा काले भी जान होता तो समझते तो अब एकदम चांग देव को मन में बड़ा बुरा लेगा उनको लगा कि भई आठ साल की बच्छी मुझ को आशर ही मिलने के लिए जाना है पर अभी भी आंकार गया नहीं उनको लगा साधान तरीके से तो कोई चला जाए यह कैसे पता चलेगा कि सिद्ध संत मिलने के लिए आ रहा है तो उन्हें एक शेर की सवारी बनाई साब का चावुक लिए इस पर चढ़के जाएंगे लोगों को पता चले कि बड़े सिद्ध संत आ रहे हैं पीछे लोग जैजेगार करते भी चले जो संत गयनेश्वर के प टपाया बोले चल तूही चले दीवाल उनकरके गई है और जब दीवाल ऊकरके गई है और चांग्देव के सामने उतरी तक उनका हंका तूता और वो संत पर कहानी का जो मर्व है वो कितना प्यारा है कहानी का मर्व क्या है 1400 साल की समाधी भी व्यक्ति को जगा करके नहीं जाती है जागना हो तो व्यक्ति को इसी क्षण जागना होता है व्यक्ति को अपने जीवन का मूले मापना हो तो इसी क्षण मापना होता है जो यह सोचे कि कल करेंगे उसके जीवन में कल कभी आता ने जागना हो तो एक इछण वेक्ति को जगाने के लिए परयाबते हैं हम अपने आप से पूछे हैं और अपने आप से सोचे हैं कि क्या हम जागने को तैयार हैं समाज जो है वो जीवन के मुल की जो परिभाशा है वो बहुत छोटी चीज़ों से करता है आप में जान से करता कौन है समाज आपकी जीवन की परिभाशा ता है किस से करता है बाहर की सबलता से आपके पैसे आए कि नहीं पैसे आए इतना काफी नहीं है औरों की तुल्णा में जादा आए कि ने, घर है इतना काफी नहीं है, औरों से बढ़ा आए कि ने, गाड़ी है इतना काफी नहीं है, औरों से बढ़िया आए कि ने, पैसा है इतना काफी नहीं है, औरों से जादा है कि ने